इस वीडियो में मैं दिखाने वाला हूँ कैसे प्रोपर तरीके से इस HP test set 1050 प्रिंटर को खोला जाता है हाव तो प्रोफरली टेर डाउन HP test set 1050 किसी भी चीज को रिप्यार करने से पहले उस चीज को सही तरीके से खोलना आना चाहिए और ना खोलते वाक्त वो कही से भी crack हो सकता है और अगर crack हो जाता है तो आपको बहुत frustrated सा महसूस होगा और उस चीज को बिल्कुल भी repair करने का मन नहीं करेगा अगर फिर भी आप repair कर लेते हैं तो उस भंगर जैसी देखने वाली machine को यूज करने में आपको बिल्कुल भी अच्छा नहीं लागेगा मैं इस printer की logic board, replacement और भी कुछ repairing का tutorial बात में डालूँगा मैंने सोचा था कि इस carrying down के वीडियो उसके साथ ही में दे दूँगा फिर मैंने सोचा कि जिसको इस वीडियो की जरूरत होगी उसको find करने में काफी परिशानी होगी इसलिए मैंने इस वीडियो को आलग से पना रहा हूँ तो आईए अब इस printer को खोलते हैं printer को खोलने के लिए आपको सबसे पहले screws find करने पड़ेगा कहा कहा screws है इसके इस printer में कुछ screws open है और कुछ hidden है यहाँ पर इस धकन को उपर उठने पर आपको सिर्फ दो screws नजर आएंगे और दो screws कहाँ पर हैं आया ढूंटते हैं और दो screws के लिए आपको बिल्कुल printer के left bottom corner पे जहाँ पर button का पैनल है वहाँ पर बिल्कुल bottom side पर उस clip lock से पैनल को थोड़ा से force लगाकर उपर उठाई है ज्यादा force मत लगाई होगा ना तूट सकता है और पैनल को थोड़ा front side पर slide कीजिए slide करने पर वो पुरी तरीके से बाहर आजाएगा लेकिन बाहर निकलने से पहले स्विचेस के पैनल के साथ जुड़े हुए एक strip wire मिलेगा उसको board के साथ disconnect करतीजिए अभी पैनल को उठा कर side में रखतीजिए अभी यहाँ पर total 4 screws दिख रहा है इन screws को खोलना है और मैं आपको recommend करूँगा कि इन screws को खोलने के लिए किसी भी जुगार स्क्रूडाइवर का इस्तेमल ना करें इन screws को खोलने के लिए T15, T20 और T4 अन्य आफ देम भी स्क्रूडाइवर का head यूज कीजिए वारना screw head घिसकर खराब हो जाएगा चारो के चारो screws खोलने के बाद इस portion को दिरे से उपर के और पूल कीजिए एकदम से मत पूल कीजिए क्योंकि यहाँ पर दो strip cable मिलेंगे आपको जो की main logic board से connected है तो थोड़ा सा उपर कीजिए और फिर उसको logic board से खोल लीजिए अभी इस portion को side में रख दिजिए अभी हम CIS sensor को भी इस में से खोल के निकालेंगे इस section को किसी भी school से fix नहीं किया गया है clip lock से fix है तो पहले हम यहाँ पर यह clip lock खोल लेते है और दिरे दिरे एक side से दूसरी side के और खोलते हुए जाएंगे CIS sensor की इस housing को ध्यान से खोड़िए क्योंकि इस में CSAW अगे रहा है और यह काफी heavy भी है okay now it's done here is the eye sensor okay now this printer is completely teared down आशा करता हूँ इस वीडियो आपको पसंद आया होगा अगर पसंद आया है तो like बटन को प्रेस कर दीजिए और किसी भी सवाल है तो नीचे comment section में comment कीजिए but please make this channel को subscribe कर दीजिए bye bye